Hello students, welcome to my YouTube channel Special Academy. आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम UGC/NET के practice set paper discuss कर रहे हैं और आज भी हम प्रैक्टिस सेट पेपर ही डिस्कस करेंगे और 21 क्वेश्चन से हम स्टार्ट करेंगे। तो स्टूडेंट्स, अगर आप एल टी कमीशन की भी तैयारी कर रहे हैं तब भी आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न। तो देखिए, कालक्रम की दृष्टि से प्रेमचंद के उपन्यासों का सही अनुक्रम कौन सा है? हमें सही अनुक्रम बताना है। तो देखिए, इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर ए, सेवा सदन, रंगभूमि, कर्मभूमि और फिर गोदान। अगर बात करें हम सेवा सदन की, तो सेवा सदन जो है तो प्रेमचंद के ये सारे के सारे उपन्यास हैं। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1918 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है रंगभूमि, तो रंगभूमि का जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1924। नेक्स्ट है कर्मभूमि, तो कर्मभूमि का जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1932। और फिर है लास्ट में गोदाम, तो गोदान का जो यहाँ पर प्रकाशन वर्ष है वो है 1936। इस तरह से जो इसका सही आंसर आएगा वो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कालक्रम की दृष्टि से कहानियों का सही अनुक्रम हमें बताना है। क्या है यहाँ पर? तो कहानियाँ हैं और हमें बताना है कि इनका सही अनुक्रम कौन सा है। तो देखिए 22 का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी, रानी केतकी की कहानी, उसने कहा था, शरणागत और फिर तिरिछ। अगर बात करें हम रानी केतकी की कहानी की, तो इसका जो कहानीकार हैं वो है इंशा अल्लाह खां। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1800 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है उसने कहा था, तो उसने कहा था इसके जो कहानीकार हैं वो हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1915 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है शरणागत। अगर शरणागत की बात की जाए तो कहानीकार हैं वृंदावन लाल वर्मा जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1950 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है तिरिछ। अगर तिरिछ की बात की जाए तो कहानीकार हैं उदय प्रकाश और प्रकाशन वर्ष है 1990 इसका प्रकाशन वर्ष है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित नाटकों का सही अनुक्रम कौन सा है? तो देखिए 23 का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर ए, अंधा युग, शारदिया, मादा कैक्टस और फिर कोर्ट मार्शल। अगर बात करें हम अंधा युग की, तो अंधा युग के जो नाटककार हैं वो हैं धर्मवीर भारती जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो उन्नीस सौ चौवन इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है शारदिया, तो शारदिया के जो नाटककार हैं वो है जगदीश चंद्र माथुर जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1959 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है मादा कैक्टस, तो मादा कैक्टस के जो कहानीकार हैं सॉरी नाटककार हैं वो है लक्ष्मी नारायण लाल जी और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो इसका भी प्रकाशन वर्ष है 1959। लास्ट है कोर्ट मार्शल। तो कोर्ट मार्शल के जो यहाँ पर नाटककार हैं वो है स्वदेश दीपक जी और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1991 इसका प्रकाशन वर्ष है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हजारी प्रसाद द्विवेदी के आलोचनात्मक ग्रंथों का सही अनुक्रम हमें बताना है। तो देखिए 24 का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी, सूर साहित्य, हिंदी साहित्य की भूमिका, कबीर और फिर हिंदी साहित्य। तो देखिए क्या है ये, तो आलोचनात्मक ग्रंथ हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी के, राइटर हैं इनके हजारी प्रसाद द्विवेदी। और ऑप्शन कौन सा सही है, तो ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए अगर सूर साहित्य की बात की जाए तो सूर साहित्य का जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1936, 1936 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है हिंदी साहित्य की भूमिका। तो देखिए इसका जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1940, 1940। नेक्स्ट है हिंदी साहित्य की, सॉरी हिंदी साहित्य का जो प्रकाशन वर्ष है, हिंदी साहित्य की भूमिका का प्रकाशन वर्ष है 1940 और फिर कबीर, कबीर का जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1942। नेक्स्ट है सूर साहित्य। तो सूर साहित्य यहाँ पर जो हिंदी साहित्य है, सॉरी जो हिंदी साहित्य है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। तो जो हिंदी साहित्य आएगा उद्भव और विकास, तो इसका जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1953, उन्नीस सौ तिरपन इसका प्रकाशन वर्ष है। एक बार फिर से इसको डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन को। तो देखिए जो इसका जो राइट आंसर आया वो आया हमारे पास ऑप्शन नंबर बी। सबसे पहले है सूर साहित्य। तो सूर साहित्य का प्रकाशन वर्ष बताया 1936 और नेक्स्ट है हिंदी साहित्य की भूमिका, तो इसका प्रकाशन वर्ष है 1940। नेक्स्ट है कबीर, तो कबीर का प्रकाशन वर्ष है 1942 और हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, तो इसका जो प्रकाशन वर्ष है वो है उन्नीस सौ तिरपन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रकाशन काल के अनुसार रेखा चित्रों का सही अनुक्रम हमें बताना है। तो देखिए 25 का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर सी, अतीत के चलचित्र, माटी की मूर्तें, अमिट रेखाएं और फिर कुछ शब्द कुछ रेखाएं। अगर बात करें हम अतीत के चलचित्र की, तो इनके जो रेखा चित्रकार हैं वो हैं महादेवी वर्मा जी और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1941 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है माटी की मूर्तें। तो माटी की मूर्तियों के जो यहाँ पर रेखा चित्रकार हैं वो हैं राम वृक्ष बेनीपुरी और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1946 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है अमिट रेखाएं। तो इसका जो, इसके जो रेखा चित्रकार हैं वो है सत्यवती मलिक और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1951 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है कुछ शब्द कुछ रेखाएं, कुछ शब्द कुछ रेखाएं, तो इसका जो रेखा चित्रकार हैं वो हैं विष्णु प्रभाकर जी और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1965 इसका प्रकाशन वर्ष है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
रचना काल के अनुसार पत्रिकाओं का सही अनुक्रम रेखांकित कीजिए। किसकी? तो पत्रिकाएँ यहाँ पर दी गई हैं। तो देखिए ट्वेंटी सिक्स का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी, सदादर्श, हिंदी प्रदीप, ब्राह्मण और फिर भारतेंदु हरिश भारतेंदु। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। अगर बात करें हम सदादर्श की तो इसके जो संपादक हैं वो हैं लाला श्रीनिवास दास जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो प्रकाशन वर्ष है अठारह सौ चौहत्तर, एटीन सेवेंटी फोर इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है ब्राह्मण, तो ब्राह्मण के जो संपादक हैं वो हैं, नेक्स्ट है यहाँ पर सॉरी हिंदी प्रदीप, हिंदी प्रदीप के जो यहाँ पर संपादक हैं वो हैं बालकृष्ण भट्ट जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1877 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है ब्राह्मण, तो ब्राह्मण के जो यहाँ पर संपादक हैं वो हैं प्रताप नारायण मिश्र जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1880 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है भारतेंदु, तो भारतेंदु के जो संपादक हैं वो हैं राधा चरण गोस्वामी जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो प्रकाशन वर्ष है इसका 1883, अठारह सौ तिरासी इसका प्रकाशन वर्ष है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निराला की रचनाओं का सही अनुक्रम हमें बताना है। तो देखिए निराला की रचनाओं का सही अनुक्रम, तो इसका जो राइट आंसर आएगा वो option number A, Anamika, Parimal, Gitika और फिर कुकुरमुता। अगर बात करें हम अनामिका की तो अनामिका, अनामिका का जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1923, 1923। परिमल की बात की जाए तो परिमल का जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1926। नेक्स्ट है गीतिका, तो गीतिका का जो यहाँ पर प्रकाशन वर्ष है वो है 1936। लास्ट है हमारे पास कुकुरमुता, तो कुकुरमुता का जो यहाँ पर प्रकाशन वर्ष है वो है 1942। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कामायनी के सर्गों का सही अनुक्रम हमें बताना है। तो कामायनी किसकी रचना है? तो जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। और सर्ग कितने हैं? तो पंद्रह हैं इसमें। और सर्गों का हमें सही अनुक्रम बताना है। तो देखिए ट्वेंटी एट का जो राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर सी, चिंता प्रथम सर्ग है। चिंता क्या है? प्रथम सर्ग है। आशा, जो आशा है वो द्वितीय सर्ग है। और श्रद्धा, श्रद्धा जो है तो तृतीय सर्ग है। और काम ये है चतुर्थ सर्ग, चौथा सर्ग। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रचना काल के अनुसार लंबी कविताओं का सही अनुक्रम हमें बताना है। लंबी कविताओं का सही अनुक्रम बताना है। तो देखिए 29 का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, प्रलय की छाया, असाध्य वीणा, पटकथा और फिर कन्हार। तो देखिए प्रलय की छाया, प्रलय की छाया, इसके जो कवि हैं वो हैं जयशंकर प्रसाद जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1931 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है असाध्य वीणा, तो देखिए असाध्य वीणा के जो कवि हैं वो हैं अज्ञेय जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1961 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है पटकथा, तो पटकथा के जो कवि हैं वो हैं धूमिल जी। और प्रकाशन वर्ष की बात की जाए तो 1972 इसका प्रकाशन वर्ष है। नेक्स्ट है कन्हार, तो कन्हार के जो यहाँ पर कवि हैं वो हैं एकांत श्रीवास्तव जी। और इसका भी प्रकाशन वर्ष कितना है? तो 1972 इसका प्रकाशन वर्ष है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, आचार्यों और उनके सिद्धांतों के साथ उनको सुमेलित कीजिए। तो देखिए यहाँ पर क्या है, तो ये भारतीय काव्यशास्त्र के ये कवि हैं और इनके यहाँ पर ग्रंथ बताए गए हैं। इसके ऊपर मैं एक अलग सी वीडियो लेके आऊँगी, मेरे अपने ही नोट्स हैं, मैं उनके ऊपर आपको डिस्कस करवाऊँगी ये वाला चैप्टर। तो देखिए सबसे पहले है यहाँ पर आचार्य, भारतीय काव्यशास्त्र के ये आचार्य हैं और साथ में इनका यहाँ पर सिद्धांत दिए गए हैं। तो देखिए सबसे पहले है भट्ट लोल्लट। तो भट्ट लोल्लट का जो यहाँ पर सिद्धांत है वो है उत्पत्तिवाद। नेक्स्ट है शंकुक, तो शंकुक का है यहाँ पर अनुमतिवाद। नेक्स्ट है भट्ट नायक, तो भट्ट नायक का है मुक्तिवाद। नेक्स्ट है अभिनव गुप्त, तो अभिनव गुप्त का है अभिव्यक्तिवाद। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारे पास थर्टी वन का निम्नलिखित ग्रंथकार और उनके ग्रंथों का सुमेलन हमें करना है। और ये क्या है, पाश्चात्य काव्यशास्त्र के ये कवि हैं और साथ में उनके ग्रंथ दिए हैं। तो देखिए इसके ऊपर भी मैं अलग सी वीडियो लेके आऊँगी और वहाँ पर आपको सारा के सारा चैप्टर एकदम से मतलब समझ में आ जाएगा और ज़्यादा टफ नहीं है, सिर्फ इनके जो ग्रंथ हैं, सिद्धांत हैं, उन्हीं को हमें डिस्कस करना है। तो देखिए थर्टी वन का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा यहाँ पर थर्टी वन का, तो देखिए इलियट का आएगा हमारे पास दी वेस्टलैंड, वर्ड्सवर्थ का आएगा पेरिपुसुस और लोंगिनुस का आएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी का, सी का आएगा हमारे पास। देखिए जो थर्टी वन है इसका आएगा इलियट का आएगा हमारे पास यहाँ पर द वेस्टलैंड, वर्ड्सवर्थ का आएगा लिरिकल ब्लेड्स और लोंगिनुस का आएगा यहाँ पर तो पेरिपसुस और अरस्तु का आएगा यहाँ पर पेरिपोइतिकेस। ऑप्शन नंबर सॉरी सेकंड इसका आंसर है। नेक्स्ट है यहाँ पर थर्टी टू। तो देखिए निम्नलिखित रचनाओं रचनाकारों के साथ उनकी रचनाओं को सुमेलित कीजिए। तो हमें रचनाओं को उनकी रचनाओं के साथ यहाँ पर सुमेलित करना है। तो सबसे पहले है हमारे पास यहाँ पर अज्ञेय, तो अज्ञेय का आएगा यहाँ पर स्वतंत्र। नेक्स्ट है किशन पटनायक, तो इसका आएगा विकल्पहीन नहीं है दुनिया। नेक्स्ट है केदारनाथ सिंह, तो इसका आएगा यहाँ पर कब्रिस्तान में पंचायत। और नेक्स्ट है अनामिका, तो अनामिका का आएगा स्त्रीत्व का मानचित्र। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कवियों को उनकी कृतियों के साथ सुमेलित कीजिए। कवियों को उनकी कृतियों के साथ हमें सुमेलित करना है। तो देखिए इसका जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा केदारनाथ सिंह का, तो अकाल में सारस। नेक्स्ट है ज्ञानेंद्र पति, तो ज्ञानेंद्र पति का आएगा संशय आत्मा। भारत भूषण अग्रवाल का आएगा अग्निलीक और कुंवर नारायण का आएगा यहाँ पर आत्मजयी।
तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। संपादकों को उनकी पत्रिकाओं के साथ हमें सुमेलित करना है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है। सबसे पहले है हमारे पास यहाँ पर अखिलेश, तो अखिलेश का आएगा यहाँ पर तद्भव। नेक्स्ट है नमिता सिंह, तो नमिता सिंह का आएगा यहाँ पर वर्तमान साहित्य। नेक्स्ट है राजेंद्र कुमार, तो राजेंद्र कुमार का आएगा बहुवचन और प्रभाकर श्रोत्रिय का आएगा पूर्वग्रह। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहानी और कहानीकारों का सुमेलन कीजिए। कहानी और कहानीकारों का सुमेलन कीजिए। तो देखिए इसका जो आएगा यहाँ पर, तो सदगति का आएगा यहाँ पर प्रेमचंद। नेक्स्ट है विसाती, तो विसाती का आएगा यहाँ पर प्रसाद। दो बांके, तो भगवती चरण वर्मा जी पा और पाजेब, तो पाजेब का आएगा जैनेन्द्र। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए शेष महेश गणेश, तो इसका आएगा यहाँ पर रसखान। रसखान यहाँ पर आएगा। मन लेत पे देत छटांक नहीं, तो इसका आएगा घनानंद। नेक्स्ट है जैसे उड़ी जहाज को पंछी, तो ये जो पंक्ति है ये है यहाँ पर सूरदास की। नेक्स्ट है गिरा उन्नयन नयन बिनु बा, बानी, तो इसका आएगा यहाँ पर तुलसीदास। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रचना के साथ उसकी विधा को सुमेलित कीजिए। तो देखिए थर्टी सेवन है हमारे पास, तो इसका जो हमें मिलान करना है वो आएगा शब्द और मनुष्य। शब्द और मनुष्य, तो ये क्या है, आलोचना है। नेक्स्ट है काशी और अस्सी। काशी और अस्सी क्या है, तो ये उपन्यास है। नेक्स्ट है ईला, तो ईला क्या है, नाटक है। और पैरों में पंख बांधकर, तो पैरों में पंख बांधकर ये क्या है, यात्रा वृत्तांत। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उपन्यासों का उनके पात्रों के साथ सुमेलन कीजिए। तो उपन्यासों का उनके पात्रों के साथ हमें क्या करना है, सुमेलन करना है। तो थर्टी एट का यहाँ पर देखिए ये आएगा रंगभूमि का आएगा सोफिया, झूठा सच का आएगा तारा। नेक्स्ट है त्यागपत्र का आएगा यहाँ पर मृणाल, और अंधेरे बंद कमरे में आएगा यहाँ पर नीलिमा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पात्रों को उनके नाटकों के साथ सुमेलित कीजिए। पात्रों को उनके नाटकों के साथ हमें क्या करना है, तो सुमेलित करना है। पात्रों को उनके नाटकों के साथ सुमेलित कीजिए। तो देखिए थर्टी नाइन का यहाँ पर आएगा देवसेना का आएगा यहाँ पर स्कंदगुप्त, विशु का आएगा कोणार्क, गांधारी गांधारी का आएगा यहाँ पर अंधा युग और सावित्री का आएगा आधे अधूरे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
देखिए यहाँ पर स्थापना दी गई है और तर्क दिया गया है, हमें यहाँ पर क्या करना है, आ, सही आंसर को यहाँ पर पहचानना है। तो देखिए सबसे पहले है हमारे पास स्थापना। तो स्थापना है सही सही शब्द वे ही हैं जो उनके बीच के अंतराल का सबसे अधिक उपयोग करें और तर्क दिया है अंतराल के उस मौन द्वारा भी अर्थवत्ता का पूरा ऐश्वर्य संप्रेषित कर सके। तो देखिए फोर्टी का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी, ए सही है, आर आर भी सही है, दोनों यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है फोर्टी वन है, भरत मुनि ने अद्भुत को दिव्य तथा आनंदज बताया है और तर्क दिया है यहाँ पर उनकी दृष्टि अलंकारों तक गई थी। तो देखिए फोर्टी वन का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर सी, ए सही है और आर भी सही है। नेक्स्ट है स्थापना दी गई है यहाँ पर गुण मुख्य रूप से रस के धर्म हैं और तर्क दिया है इन्हें गौण रूप से शब्दार्थों के भी धर्म नहीं माना जाता है। तो देखिए फोर्टी टू का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा यहाँ पर फोर्टी टू का राइट आंसर आएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर बी, ए सही है और आर गलत है। नेक्स्ट है स्थापना दी गई है हमारे पास कवियों और दार्शनिकों की दृष्टि में विश्व भावमय है और तर्क दिया है इसी कारण जीवन की ठोस वास्तविकताओं से पलायन की वृत्ति पनपी है। तो देखिए फोर्टी थ्री का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, ए सही है और आर यहाँ पर गलत है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, देखिए स्थापना दी गई है फोर्टी फोर की कि प्रेम जब व्यष्टि सौंदर्य से ऊपर उठता है तब वह आध्यात्मिक बनता है और तर्क दिया है क्योंकि प्रेम आध्यात्मिक होता है। तो देखिए फोर्टी फोर का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ए सही है और आर गलत है। नेक्स्ट है स्थापना दी गई है हमारे पास काव्य का सत्य असाधारण होता है और तर्क दिया है क्योंकि वह सामान्य सत्य से मिलता है। तो देखिए फोर्टी फोर का सॉरी फोर्टी फाइव का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर डी, ए सही है और आर गलत है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्या है यहाँ पर एक गद्य दिया गया है हमारे पास, पैराग्राफ है और आपको क्या करना है इसको वीडियो को रोक के इसको ध्यानपूर्वक से पढ़ना है और इसके आंसर इसी के आधार पर देने हैं। तो जैसे 46 है हमारे पास, तो 46 का क्वेश्चन है कबीर की वाणी के विषय में क्या कहा गया है। तो देखिए 46 का जो यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो आएगा कबीर वाणी के डिक्टेटर थे। नेक्स्ट है कबीर के सामने भाषा का रूप कैसा था। तो देखिए 47 का जो राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी, भाषा लाचारी सी नजर आती है। नेक्स्ट है कबीर की भाषा में कैसी हिम्मत नहीं है। कबीर की भाषा में कैसी हिम्मत नहीं है। तो 48 का जो राइट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी कि वह इस फक्कड़ की फरमाइश को नहीं कर सके। नेक्स्ट है कबीर की भाषा में कैसी ताकत थी। तो कबीर की भाषा में कैसी ताकत थी, ती, तो अकह कहानी को मनोग्राही बना दें। नेक्स्ट है कबीर ने बात को किस रूप में प्रकट करना चाहा है। तो देखिए इसका सही आंसर आएगा उसे उसी रूप में भाषा से कहलवा लिया गया है। तो स्टूडेंट्स ये थे हमारे कुछ क्वेश्चन जो आज हमने डिस्कस किए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.